हाँ तो मेरे प्यारे लॉलीपॉप, मैं पंकज यादव, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं class 10th math का चैप्टर दो, जिसका नाम है बहुपद। तो प्यारे बच्चों, बहुपद से जितने भी सारे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारा चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। और जो चीज़ बताने वाला हूँ यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ, पूरा निचोड़ है कि आखिर इस चैप्टर से पूछा क्या जाता है, वो सारा चीज़ मैं यहाँ पे रख दिया हूँ और इसी के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं प्यारे बच्चों। और इसको समझ लेंगे ना तो कहीं से भी उठा करके क्वेश्चन आपसे पूछ देगा तो यार चुटकी बजाओगे उस क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे, ठीक है। इससे पीछे मैंने अध्याय एक का निचोड़ जितना भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बन सकते वो मैंने आपको दे दिया अध्याय का, एकदम शानदार तरीके से मैंने पढ़ा है। नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप लोग जा करके देख लेना। तो आइए हम इस कंसेप्ट को समझते हैं, क्योंकि कंसेप्ट जो होता है ना, जिसके पास अगर कंसेप्ट है उसके पास पावर आ जाता है, समझ रहे हैं ना। तो कंसेप्ट is power, ठीक है। तो आइए इस कंसेप्ट को समझते हैं। पहले इसमें करना क्या है, पहले मैं आपको बताऊंगा चर अचर के बारे में, है ना। बहुपद को कैसे पहचाने, ये भी एक नंबर में पूछ देता है कि भाई बहुपद को कैसे पहचाने। उसके बाद बहुपद के पद, है ना, पूछ देगा, बहुपद दे देगा, कहेगा इसमें कितने पद है, ये भी एक नंबर में आ जाते हैं। बहुपद के घात, है ना, बहुपद दे देगा, कहेगा इस बहुपद के घात बताओ, है ना। तो मुंह बांध देता रहता है, मुंह नहीं बाना है, समझ जाओ। यहाँ pankaj sir से पढ़ने आया, pankaj sir नहीं, सर अच्छा नहीं लगता भाई, पंकज भाई से पढ़ने आया ना, तो बढ़िया से हीरो बनाइए देंगे। जीरो से स्टार्ट करेंगे, हीरो तर हीरो तक जाएगा तो खत्म कर देंगे वहाँ पे <laughs> जीरो से जीनियस बनाएंगे <laughs> ठीक है। तो बहुपद के घात हो गया, बहुपद का गुणांक हो गया, बहुपद का व्यापक रूप हो गया, बहुपद व्यंजक और समीकरण में क्या अंतर वो मैं आपको बताऊंगा, और लास्ट में एनसीईआरटी का मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आइए सभी कंसेप्ट को समझते हैं ताकि किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछे तो चुटकी बजाना और सॉल्व कर देना, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं चर अचर के बारे में। आखिर चर अचर क्या होता है? अगर कोई आपसे पूछे भैया कि चर किसे कहते हैं और अचर किसे कहते हैं, कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर कंफ्यूज हो गया तो फिर दिक्कत है, है ना। तो कंफ्यूजन नहीं रहना है, ठीक है। चर और अचर के बारे में हम जान लेते हैं। देखो, चर किसे कहते हैं? जिसका मान बदलता रहता है। चर किसे कहते हैं? जिसका मान बदलता रहता है। जैसे कि x हो गया, y हो गया, z हो गया, तो इन सभी का मान क्या होता है? बदलता रहता है। किसी भी समीकरण में देखना, x का मान कभी पाँच आ जाएगा तो कभी x का मान चार आ जाएगा, कभी y का मान दो आ जाएगा तो कभी y का मान तीन आ जाएगा। तो मतलब चर का मान बदलता रहता है उसमें, ठीक है। तो वो चर हो गया। और अचर किसे कहते हैं? जिसका मान न बदले। अचर उसे कहते हैं जिसका मान न बदले। जैसे कि पाँच हो गया, तो किसी भी समीकरण में देखना पांच की वैल्यू पांच ही रहेगी, पांच को आप छह नहीं बोल देना, नहीं ना बोल सकते हैं, छह को कभी सात नहीं बोल सकते हो। पाँच है तो पाँच रहेगा, एक है तो एक ही रहेगा, दो है तो इसको दुइये पढ़ेंगे, दो को तीन नहीं पढ़ेंगे। तो अचर वे सब कहलाते हैं जिसका मान नहीं बदलता है, और चर उसे कहते हैं जिसका मान बदलता रहता है। चर यानी वेरिएबल, अचर यानी कांस्टेंट, ठीक है। तो चर और अचर के बारे में आपने सीख लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब दूसरा देखेंगे, दूसरा क्या देखेंगे, बहुपद को कैसे पहचाने, है ना, बहुपद को कैसे पहचाने, इसको हम समझेंगे। ये क्वेश्चन पूछ देता है, समझ रहे हैं ना। तो आइए एकदम बढ़िया समझ लेते हैं। हम बहुपद देते हैं और बहुपद को कैसे पहचानते हैं, पहले डिफिनेशन बता देते हैं कि आखिर बहुपद को कैसे पहचाने। देखिए, बहुपद में प्रत्येक चर का घात, यानी किसी भी कोई समीकरण दिया जाए या बहुपद दिया जाए, इसमें देखना कि प्रत्येक चर का घात एक पूर्ण संख्या होना चाहिए, तब वो बहुपद कहलाता है। प्रत्येक चर का घात क्या होना चाहिए, पूर्ण संख्या। जैसे कि अगर मान लो कि दो एक्स स्क्वायर है, प्लस में फोर एक्स है, प्लस में फाइव है, तो बताइए ये बहुपद है? तो आप कहोगे हाँ है। क्यों? क्योंकि प्रत्येक चर का घात इसमें पूर्ण संख्या है। आप कहोगे सर कैसे? देखिए वो आप पूर्ण संख्या, अच्छा पूर्ण संख्या किसे कहते हैं? जीरो से स्टार्ट होने वाली, जीरो देखो हम क्या करते हैं, सभी प्राकृत संख्या में जीरो को शामिल कर देते हैं तो प्राप्त संख्या पूर्ण संख्या कहलाती है। पूर्ण संख्या जीरो से स्टार्ट होती है, जीरो हो गया, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, डॉट डॉट डॉट, है ना। जीरो से स्टार्ट होने वाली सभी संख्या पूर्ण संख्या कहलाती है। तो हमने क्या बोला कि प्रत्येक चर का घात एक पूर्ण संख्या होनी चाहिए, तो वो क्या कहलाते हैं, बहुपद कहलाते हैं, ठीक है। तो प्रत्येक चर का घात पूर्ण संख्या, तो यहाँ पे देख रहे हैं भाई, यहाँ एक से ये भी चर है, यहाँ एक से ये भी चर है, प्रत्येक सभी चर, मतलब जितने भी चर उन सभी में देखना पूर्ण संख्या घात। तो x के पावर दो है और दो क्या है, एक पूर्ण संख्या है। X है, इसके ऊपर एक छिपा रहता है, एक क्या है, तो पूर्ण संख्या है। तो इसमें प्रत्येक चर का घात पूर्ण संख्या हुआ, इसलिए ये क्या हुआ, बहुपद हुआ, बहुपद हुआ, ठीक है। आपने देख लिया। अब मान लो अगला देते हैं थ्री एक्स स्क्वायर, आप प्लस में थ्री एक्स और यहाँ पे रूट अंडर डाल दिया, है ना, और प्लस में हमने यहाँ फाइव डाल दिया। बताइए ये बहुपद है? बताइए ये बहुपद है? इसको हम थोड़ा सा इसको बाद में लेंगे, इसको हम ऐसे कर देते हैं। अब बताइए ये बहुपद है? सोच लो मन में। अब मैं आपको बताऊंगा ये बहुपद है क्योंकि इसमें प्रत्येक चर का घात एक पूर्ण संख्या है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ चर है और यहाँ चर है, इसमें चर का घात कितना है, दो है, और इसमें चर का घात कितना है, एक छिपा है, है ना। तो ये क्या है, पूर्ण संख्या इसमें प्रत्येक चर का, इसलिए ये क्या हो गया, बहुपद, बहुपद। यह हमारे पास क्या हो गया, बहुपद, ठीक है, बहुपद है। अच्छा इसी पे अगर हम दे दे आपको फोर एक्स स्क्वायर और प्लस में रूट अंडर थ्री एक्स, ये रूट में, ठीक है, और प्लस में मान लो छः। अब बताइए ये बहुपद है?
बताइए ये बहुपद है या नहीं है? अब हम कहेंगे नहीं है। काहे? देखिए हमने क्या बोला कि प्रत्येक चर का घात पूर्ण संख्या होना चाहिए, तब वो बहुपद होता है, नहीं तो बहुपद नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गौर से देखिएगा कि यहाँ चर, यहाँ चर का घात क्या है, दो है, दो क्या है, पूर्ण संख्या है, लेकिन यहाँ, यहाँ भी चर है एक्स, तो बताइए एक्स के घात इसमें पूर्ण संख्या है, तो आप कहेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि ये रूट, इसके रूट के अंदर है मेरे भाई, ये क्या है, रूट के अंदर है, और रूट का वैल्यू क्या होता है, एक बट्टा दो होता है। इसका मतलब x का पावर आ जाएगा एक बट्टा दो, मतलब इसको आप लिख सकते हैं थ्री एक्स के पावर एक बट्टा दो, और एक बट्टा दो पूर्ण संख्या होता है, नहीं होता है, ये रूट का वैल्यू हुआ एक बट्टा दो, है ना। यहाँ देखिए इस रूट के बाहर था, लेकिन x यहाँ रूट के अंदर है, समझ रहे हैं ना। तो इसमें प्रत्येक चर का घात पूर्ण संख्या नहीं हुआ, क्योंकि पूर्ण संख्या में एक बट्टा दो नहीं आता है मेरे भाई, ठीक है, ये आपने समझ लिया। तो इसमें प्रत्येक चर का घात पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए ये बहुपद नहीं है मेरे भाई, बहुपद नहीं है, नहीं है, ठीक है, ये आपने समझ लिया, क्लियर। अब हम क्या करेंगे, आपको मतलब पता चल गया कि बहुपद कैसे पहचानते हैं, अब कोई डाउट ही नहीं रहेगा, है ना। अब हम आपसे मन करता है पूछने का एक क्वेश्चन, आप लोग कमेंट करके बताना, फोर एक्स स्क्वायर है ना, आप प्लस में root under three y plus में वाई नहीं एक्स देते हैं, एक्स है ना, बता देगा, बता देगा, माइनस के सात। बताओ ये बहुपद है या नहीं, कमेंट करके एकदम सिंपल पूछ दिया है ना, बताना आपको ये बहुपद है या नहीं है, ठीक है। तो ये आपने देख लिया बहुपद को कैसे पहचानते हैं। अब हम आपको बताएंगे बहुपद के पद के बारे में, ये तीसरा नंबर बहुपद के पद है ना। अगर आपसे मैं पूछूं कि तीन एक्स मैंने लिख दिया, अब बताइए इसमें कितने पद है, कितने पद है, तो मेरे भाई इसमें एक पद है, इसमें एक पद है, तो यानी ये एक पद ही बहुपद हुआ, ठीक है। मान लो कि यहाँ पे हमने दे दिया तीन एक्स प्लस के चार, इसमें कितने पद है, इसमें दो पद है, एक पद यहाँ है और एक पद यहाँ है, कितने पद हुए, इसमें दो पद है। मान लिया कि हमने आपको दे दिया फोर एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स है ना, और प्लस में फोर, बताइए इसमें कितने पद है, तो इसमें तीन पद है, एक पद यहाँ, एक पद यहाँ, एक पद यहाँ, तीन पद है, ठीक है, यहाँ पे तीन पद है। अब मैं आपको दे दूंगा कि फोर एक्स गुने में एक्स, इस बहुपद में कितने पद है, तो इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, कहेगा एक पद यहाँ, एक पद यहाँ है। नहीं मेरे भाई, ऐसा गलती कभी मत करना। देखो अगर बीच में गुना का चिन्ह है तो उससे पद नहीं बढ़ता है, जोड़ घटाव से ही पद बढ़ता है, इस बात को ध्यान रखना। तो इस बीच में गुना है, गुना कर देंगे, फोर एक्स एक्स में गुना करेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर हुए, ये टोटल ये कुल मिला के एगो पद हुए, ठीक है। इसी में अगर चार लिख देते आप प्लस में एक्स स्क्वायर लिख देते हैं तो ई हो जाता दो गो पद। पद का बंटवारा कब होता है, या तो बीच में प्लस का निशान होगा या फिर माइनस का निशान होगा, तब जाकर के वहां पद का बंटवारा हो जाता है, ठीक है। लेकिन ऐसे नहीं, गुना के रूप में रहेगा तो वो एक ही कहलाएगा, एक ही पद कहलाएगा, गुना में सब गुना कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दे दूं, अब बताओ सात एक्स स्क्वायर है और गुने में सात एक्स स्क्वायर, बताइए कितना होगा, कि इसमें कितने पद है अगर आपसे मैं पूछूं तो, तो इसमें आप कहेंगे दो पद, नहीं नहीं, ये एक ही पद है। कैसे, देखिए भैया, गुना रहता है ना तो पहले हम गुना कर लेते हैं, सात सात से गुना करेंगे सात सात उनचास हो जाएगा, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो एक्स के पावर फोर, ये सब अकेला पद हुआ, एक पद हुआ टोटल, ठीक है। पद का बंटवारा प्लस या माइनस बीच में चिन्ह रहता है तब हम करते हैं, ठीक है। तो ये आपने देख लिया किसमें कितने पद होते हैं, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम आपसे एक सवाल पूछते हैं, चलो कि इसमें कितने पद होंगे। सेवन एक्स स्क्वायर गुने में एक्स स्क्वायर है ना, और प्लस थ्री वाई है ना, माइनस के थ्री वाई और प्लस के फोर, बताइए इसमें कितने पद हैं। गलती से कहेगा कोई एक दो तीन चार पांच पद है, मारेंगे कान के नीचे बस नाचने लगेगा, है ना। पांच पद कैसे हो जाएगा? देखो सबसे पहले इसको सॉल्व कर लेना, इसको इसमें गुना का चिन्ह गुना कर लो तो कितना हो जाएगा, सात एक्स के पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये प्लस का थ्री वाई माइनस का थ्री वाई कट जाएगा, बचेगा उधर प्लस का चार, इसमें कितने पद हुए, दो पद हुए। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने देख लिया कि बहुपद के पद है ना, कि कितने पद में बहुपद है उसको हम पहचान कैसे करते हैं, ठीक है। कभी कभी पूछ देता है, ओके। अब हम बताएंगे आपको बहुपद के घात के बारे में, बहुपद के घात के बारे में, ठीक है। बहुपद के घात हम कैसे पहचानते हैं, जैसे हम यहाँ पे दे दिए सेवन एक्स स्क्वायर प्लस के फोर एक्स प्लस में थ्री, बताइए इसमें घात कितने हैं, हम्म बताइए। तो हम बता दें आपको इसमें दो है इस बहुपद के घात। कैसे? तो भाई कंसेप्ट क्या है, कंसेप्ट ये है कि किसी बहुपद में देखना आप पावर जिसका बड़ा होगा, सबसे ज्यादा पावर रहेगा, वही बहुपद का घात कहलाता है। तो इसमें देखिए इस x के ऊपर कितना पावर है, एक छिपा हुआ है, लेकिन सबसे ज्यादा किसका बड़ा है, यहाँ पे दो बड़ा है, तो इस बहुपद का घात हो जाएगा दो। इस बात को ध्यान रखना, इस बहुपद का घात दो। अब मान लो कि सेवन एक्स के पावर सेवन दे दिया प्लस के फोर एक्स के पावर फाइव दे दिया और प्लस के थ्री दे दिया। अब बताइए इस बहुपद का घात कितना है है ना? तो हमने कंसेप्ट क्या बताया? कंसेप्ट ये बताया कि उसमें देखना है पद में कि किसका पावर सबसे ज़्यादा है। तो सबसे ज़्यादा पावर यहाँ पे सात है है ना? सात सबसे ज़्यादा है, इसका मतलब इस बहुपद का सबसे बहुपद का जो घात जो होगा ना, वो सात होगा। सबसे ज़्यादा घात क्या है? सात है, इसका मतलब सात है। इसका आंसर सात आंसर, यानी इस बहुपद का घात हो जाएगा सात आंसर। कोई दिक्कत? नहीं दिक्कत। अब मैं आपको एक और पूछता हूं, सात आंसर होगा इसका, ठीक है। अब मैं आपको पूछता हूं, मान लो कि नाइन एक्स स्क्वायर गुने में एक्स के पावर फाइव प्लस में एक्स के पावर कितना दे दे, मैं दे देता हूं एक्स के पावर यहाँ पे पाँच। चलो अब बताइए इसमें कितना घात है, है ना? तो गलती से कह न देना कि पाँच होगा, नहीं मारेंगे कान के नीचे। पहले इसको सॉल्व करो। सॉल्व कैसे करोगे? देखो नौ एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स के पावर पाँच है। जब इसको गुना करेंगे, पहले नौ तो रख दो और पद और पद से गुना करते हैं तो घात घात क्या होता है, जुड़ जाता है, पद वही रह जाता है। पद और पद से गुना की तो पद रहेगा और घात जुड़ जाएगा, पाँच और दो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, ठीक है। और प्लस में x के पावर पाँच है तो x के पावर हम पाँच लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए इस बहुपद में बताइए घात कितना है, इस बहुपद का घात हो जाएगा सात, सबसे ज्यादा नजर आ रहा है सात, इसलिए यहाँ भी सात आंसर हो जाएंगे। सबसे देखना ऊपर जो लटका हुआ है ना वही आंसर बोल देना, सबसे ज्यादा पावर नजर आएगा वही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बहुपद के घात के बारे में समझ लिए, ये कंसेप्ट आपने समझा। अब मैं आपको बताऊंगा बहुपद का गुणांक के बारे में, बहुपद के गुणांक के बारे में कि बहुपद का गुणांक क्या होता है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे दे दें सेवन वाई प्लस के सेवन वाई स्क्वायर। अब मैं यहाँ से पूछूंगा कि इसमें वाई स्क्वायर का गुणांक कितना है, तो उसमें देखना कि वाई स्क्वायर में कौन संख्या गुना के रूप में, यानी वाई स्क्वायर से कौन सी संख्या गुना हो रहा है। तो इसमें हमने पूछा वाई स्क्वायर का गुणांक कितना है, तो वाई स्क्वायर यहाँ है और इसमें गुना का चिन्ह है, रहता है कि नहीं, गुना का चिन्ह रहता है, तो वाई स्क्वायर का गुणांक क्या है, सात है, मतलब वाई स्क्वायर का गुणांक सात आंसर हो जाएगा, यही गुणांक होता है, ठीक है। मान लो कि हमने ले लिया फोर एक्स स्क्वायर प्लस में फोर एक्स प्लस में फाइव। अब बताइए इसमें x का गुणांक कितना है, इसमें x का गुणांक मैं आपसे पूछ रहा हूं, तो आप देखना सबसे पहले x कहाँ है, तो x यहाँ है और x से कितना में गुना हो रहा है, चार से गुना हो रहा है, इस बीच में वही गुणांक हो जाएगा। तो x का गुणांक कितना है, चार, x का गुणांक कितना है, चार, तो चार आंसर हो जाएंगे। समझ गए गुणांक क्या होता है, इसमें कोई ज्यादा है, कोई माथापेची नहीं है, कंसेप्ट है, समझो। इस प्रकार से किसी भी प्रकार से मतलब क्वेश्चन पूछे आपसे एग्जाम में तो आसानी से बना सकते हो और बता सकते हो, है कि नहीं। तो ये आपने देख लिया x बराबर चार आंसर। मान लो कि यहाँ पे नाइन वाई स्क्वायर प्लस के नाइन वाई माइनस सेवन। अब बताइए इसमें, इसमें अगर आपसे मैं पूछूं कि y का गुणांक कितना है तो y का गुणांक नौ है यहाँ पे, y स्क्वायर का गुणांक कितना है तो नौ है। अब यहाँ पे मैं पूछ दूं आपसे कि x के पावर जीरो, x के पावर जीरो का गुणांक कितना है, तो क्या बताइएगा, x के पावर जीरो का गुणांक कितना है। देखिए x के पावर जीरो का गुणांक आपको मैं बताता हूँ, इसमें अगर गुणा कर दे x के पावर जीरो से तो कोई ज़्यादा माथापेची होगा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि x के पावर जीरो है, इसकी वैल्यू एक, एक आ जाएगी और एक से सात में गुना कर देंगे तो सात ही, इसका मतलब x के पावर जीरो का गुणांक यहाँ पे माइनस के सात है। समझ गए? ये चीज आपने समझ लिया, गुणांक के बारे में समझ लिया। अब बहुपद का व्यापक रूप समझ लेते हैं। बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है? जैसे रैखिक बहुपद का व्यापक रूप क्या हो गया, द्विघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होगा और त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले रैखिक, रैखिक बहुपद, बहुपद का व्यापक रूप समझ लेते हैं। क्या होता है? ए एक्स प्लस के बी होता है रैखिक बहुपद का व्यापक रूप। अब द्विघात, द्विघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है? क्या होगा? ए एक्स स्क्वायर प्लस के बी एक्स और प्लस के सी होता है। वहीं हम त्रिघात बहुपद, बहुपद का व्यापक रूप क्या होगा, तब क्या बताएंगे? तो वो बोलेंगे ए एक्स के पावर तीन plus B x square plus में सी एक्स और प्लस में डी। ठीक है, ये होता है। तो आपने देख लिया रैखिक बहुपद का व्यापक रूप, द्विघात बहुपद का व्यापक रूप और त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप। त्रिघात बहुपद में, त्रिघात बहुपद का अधिकतम घात कितना होता है तो तीन होता है। द्विघात बहुपद का अधिकतम घात कितना होता है दो होता है। और रैखिक बहुपद का अधिकतम घात कितना होता है तो एक होता है। ठीक है, तो ऐसे भी कह सकते हैं एक घात वाले बहुपद को रैखिक बहुपद, दो घात वाले बहुपद को द्विघात बहुपद और तीन घात वाले बहुपद को त्रिघात बहुपद। ठीक है, तो ये आपने देख लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो बहुपद का व्यापक रूप भी आपने यहाँ पे देख लिया। अब हम समझेंगे बहुपद, व्यंजक और समीकरण में क्या अंतर है, है ना, तो उसको हम समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे पहले से लिखा हुआ है, हमने लिख दिया था। अब आपको बताना है कौन बहुपद है, कौन यहाँ पे समीकरण है, कौन यहाँ पे व्यंजक है, है ना। तो देखिए मेरे भाई, four x square minus three x plus के दो, इसमें प्रत्येक चर का घात पूर्ण संख्या है। इसमें क्या है, यहाँ दो नजर आ रहा है, ये पूर्ण संख्या है। यहाँ x, x के ऊपर क्या पावर पड़ता है एक, और एक क्या पूर्ण संख्या है। तो प्रत्येक चर का घात एक पूर्ण संख्या है, इसलिए ये क्या हो जाएंगे, बहुपद हो जाएंगे, बहुपद।
अब यहाँ पे देखिए, ये four x square minus three x plus के दो बराबर ज़ीरो रख दिए। क्या रख दिया हमने? बराबर ज़ीरो। तो जो हमारे पास बहुपद था, है ना, उसके बराबर में हमने ज़ीरो रख दिया। इसका मतलब क्या हो गया? ये ये द्विघात समीकरण हो जाएगा। द्विघात समीकरण हो जाएगा। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो ये समीकरण हमारे पास है। बहुपद में द्विघात समीकरण में ज़्यादा हेरफेर नहीं है है ना? बस बराबर में ज़ीरो रख दिया तो हमारे पास समीकरण हो जाएँगे और बराबर में ज़ीरो नहीं रखा तो बहुपद हो जाएँगे वो, ठीक है? तो ये आपने देख लिया। अब ये हमारे पास क्या है? ये फोर एक्स स्क्वायर माइनस के रूट अंडर तीन एक्स प्लस के दो। तो आपको यहाँ पे क्या नज़र आ रहा है? यहाँ पे क्या नज़र आ रहा है? जैसे कि ये फोर एक्स, प्रत्येक चर का घात पूर्ण संख्या होना चाहिए तब जाके वो बहुपद होता है है ना? तो देखिए यहाँ पे तो पूर्ण संख्या है लेकिन यहाँ पे नहीं है। ये थ्री एक्स के ऊपर रूट अंडर थ्री, इसका मतलब थ्री एक्स को क्या लिख सकते हैं? पावर में एक बट्टा दो लिख सकते हैं, रूट का मतलब एक बट्टा दो होता है और एक बट्टा दो पूर्ण संख्या नहीं होता है, इसलिए ये बहुपद नहीं है। तो भाई ये बहुपद नहीं है तो ये है क्या? तो इसी को कहते हैं व्यंजक। क्या बोलते हैं इसको? व्यंजक बोलते हैं। व्यंजक यहाँ पे है ना, लिख दो, व्यंजक बोलते हैं। अब इसमें एक चीज मैं बता दूँ कि जितने बहुपद होते हैं, यानी सभी बहुपद, सभी बहुपद एक व्यंजक होता है। अगर क्वेश्चन आपसे पूछे कि सारे के सारे बहुपद क्या व्यंजक होता है, बिल्कुल होता है। आपको मैं बता देता हूं, नोट कर लेना कि जितने भी बहुपद होते हैं सारे के सारे व्यंजक कहलाते हैं, लेकिन जो व्यंजक होंगे यानी जितने भी व्यंजक होंगे वो सारे के सारे बहुलक यानी बहुपद नहीं कहलाते। सभी बहुपद व्यंजक हो सकते हैं लेकिन सभी व्यंजक बहुपद नहीं हो सकते, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो ये चीज मैं आपको क्लियर कर दिया, ओके, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो व्यंजक, द्विघात समीकरण और ये समीकरण, सॉरी व्यंजक, बहुपद और समीकरण में आपने अंतर देख लिया कि कैसे अंतर होता है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब मैं आपको बताऊंगा एनसीईआरटी का मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन। देखो सब कंसेप्ट समझ लिए तो आपको किसी भी प्रकार का क्वेश्चन देगा चुटकी बजाते ही सॉल्व कर दोगे, है ना। अब मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन हम लेते हैं आपको और बताते हैं। जैसे कि आप देख लेना प्रश्नावली 2.2 में हमने करा दिया, प्रश्नावली 2.2 का दो बाई pankaj sir सर्च करेंगे तो ये सारे के सारे आ जाएंगे। इसमें आईएमपी क्वेश्चन एक ये है, है ना, देखना सारे चीज बना दिए हुए हैं इसलिए अब यहाँ पे मैं सॉल्व नहीं करूंगा, अगर नहीं देखें तो देख लेना प्रश्नावली 2.2 by pankaj sir सर्च करके देखना। एक ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है और दूसरा, दूसरा यहाँ पे ये वाले क्वेश्चन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत तो देख लेना और कुछ उदाहरण भी आप लोग सॉल्व कर लेना, आपके पास बुक है, उदाहरण सभी कर लेना, ठीक है। ये सब मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन सब है। तो मिलेंगे अगली वीडियो में प्यारे बच्चों, तब तक के लिए बाय।